Hello dear students, welcome to your favorite YouTube channel masoftsolutions. आज हम लोग chapter 1 के जो Short Question है या PART -2 PART 1 वीडियो मैं बना चुका हूं। तो PART -2 के वीडियो जो Short Question है chapter 1 के, वो इस वीडियो में आपसे मैं शेयर करूंगा। तो चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। तो वीडियो में यहाँ देख रहे होंगे तो Short Question, Short Answer Question जो भी है यहाँ से हम एक एक करके सब डिस्कशन करेंगे। तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे अनुरोध रहेगा कि वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए, ताकि इस तरह से वीडियो आपको मैं आगे जाके भी दे सकूं। और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर का जो भी है, व्हाट इज इंफॉर्मेशन थ्रेट। तो इंफॉर्मेशन थ्रेट क्या, क्या है इंफॉर्मेशन थ्रेट? तो answer, an information threat refers to anything that has the potential to cause serious harm to your information in computer system. जो इस चैप्टर में फर्स्ट जो पेज है बुक्स में, उसमें से लिखा हुआ है जो इंफॉर्मेशन थ्रेट क्या है और थ्रेट क्या है। बेसिकली थ्रेट होता है जिसके जरिए कंप्यूटर सिस्टम या फिर कंप्यूटर सिस्टम के अंदर जो इंफॉर्मेशन है उसको किसी भी तरह से आप हार्म पहुंचाए, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं इंफॉर्मेशन थ्रेट। नेक्स्ट आता है बी का question, define firewall and write its uses. तो फायरवॉल क्या होता है? A firewall is a system designed to prevent unauthorized access to or from a private network. Basically unauthorized access जो भी हम लोग, फायरवॉल क्या होता है, देखिए एक सिस्टम होता है जिसके जरिए कोई भी अनऑथराइज एक्सेस, आप इनकमिंग मैसेज हो या फिर कोई भी अनऑथराइज आपके कंप्यूटर को हैक करना चाहते हो, उसको ये क्या करता है, ब्लॉक करके रखता है फायरवॉल, ठीक है। तो यूजेस ऑफ फायरवॉल, फायरवॉल कहाँ कहाँ से यूज होता है, देखिए a firewall protects your computer from unauthorised remote access. कोई भी जगह से आपको रिमोट एक्सेस अनऑथराइज्ड, आपको अगर आप ऑथराइज नहीं किए हैं तो अनऑथराइज्ड रिमोट एक्सेस को ये ब्लॉक करता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है firewall can block message linking to unwanted content. ऐसे बहुत सारे मैसेज आते हैं जिसके क्लिक करने से कोई भी अनवांटेड कंटेंट्स आ जाता है जिसको हम देखना नहीं चाहते या फिर हमें नहीं चाहिए, तो उसको भी ये ब्लॉक करके रखता है। नेक्स्ट आता है firewall make online gaming safer. Online game खेलना बहुत तरह से डेंजर होता है क्योंकि हमारे, अ, जो भी ऑनलाइन गेम खेलते हैं, ऑनलाइन गेम से हमारे सिस्टम को या फिर हमारे मोबाइल को बहुत सारे हार्म आ सकते हैं, हमारे जो इंफॉर्मेशन है उसको वो हैक कर सकते हैं। इसके तहत फायरवॉल लगाने से क्या होता है, आपको ऑनलाइन गेमिंग सेफर होता है। ये क्या करता है, कोई भी हमसे रिमोट में एक्सेस मांगे तो ये ब्लॉक करता है, ठीक है। Next, we can block unsuitable content with the help of firewall. Unsuitable content, यहाँ पर अनसुइटेबल कंटेंट का मतलब कोई भी, देखिए एक जगह पर फायरवॉल लगा हुआ है, इस फायरवॉल के तरह बहुत सारे एंटीवायरस में भी ये आजकल दे दिया जाएगा। ऐसे कि मैं अपना कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ, मेरा कंप्यूटर और कोई ना यूज करे, कोई बच्चा यूज कर रहा है, तो उसे जो सुइटेबल कंटेंट चाहिए वो अनसुइटेबल कंटेंट वो कोई अदर वेबसाइट्स नहीं खुल पाए, इसके लिए फायरवॉल में ब्लॉक के, के ऑप्शंस देते हैं। तो with the help of firewall we can block that unsuitable content. Next आता है what is cyber law. Cyber law क्या होता है? साइबर, साइबर मतलब क्या है? बेसिकली साइबर क्या है? साइबर मतलब with the help of internet. Cyber क्या होता है? जो भी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, इंटरनेट सॉरी वेबसाइट्स या मोबाइल फोन जो भी यूज कर रहे हैं, वो इंटरनेट के जरिए जो जुड़े होना चाहिए, उसको हम साइबर कहते हैं। तो साइबर लॉ क्या होता है? Cyber law is the law governing the cyber space. जो भी साइबर स्पेस है, बहुत सारे cyber space like computer, internet, websites, emails और मोबाइल फोन, ये सब साइबर स्पेस के तहत आता है, जो भी डिजिटल कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो लॉ बना हुआ है, जो नियम उसके लिए बना हुआ है, इसको कहते हैं साइबर लॉ। तो basically cyber law is the law governing the cyber space. Okay, next आता है question number D, what is information security. Information security क्या है? An information security is the process of preventing and identifying unauthorized use of computer when transferring information over internet or network. तो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी क्या करता है? प्रिवेंटिंग करता है और आइडेंटिफाइंग। फर्स्ट तो ये प्रिवेंट करता है कोई आ ना सके, ठीक है। अगर आ गया उसको आइडेंटिफाई करता है और यूजर को बताता है कि ये अनऑथराइज्ड एक्सेस कर रहा है कंप्यूटर को, इस, इसको हम कहते हैं इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, ठीक है। नेक्स्ट आता है इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी में बहुत सारे आते हैं, फायरवॉल आता है, एंटीवायरस आता है, प्रॉक्सी सर्वर आता है, वीपीएन आता है, ये सब इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के तहत आता है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर व्हाट इज वायरस। वायरस क्या है? वायरस का फुल फॉर्म आपको पता ही होगा, vital information resource under siege. तो ये बेसिकली एक प्रोग्राम और ए सेट ऑफ प्रोग्राम्स, एक प्रोग्राम होता है नहीं तो बहुत सारे प्रोग्राम जॉइंटली किया जाता है, that disrupts the normal operation of the computer. Computer हम जैसे चलाते हैं उसको ये डिसरप्ट करता है, मतलब कोई फाइल, जो भी हमारे फाइल यूजफुल फाइल्स होते हैं, बहुत सारे सिस्टम फाइल्स, ड्राइवर्स फाइल होते हैं, उसको ये डिलीट करता है या फिर ब्लॉक कर देता है, ये होता है वायरस। ओके, नेक्स्ट आता है F, what is malware. Malware क्या है? बेसिकली मालवेयर, इसको शॉर्ट फॉर्म है मालवेयर, इसका बड़ा फॉर्म है मालिशियस सॉफ्टवेयर। मालिशियस मतलब डेंजरस। मालिशियस क्या होता है देखिए, it is a programming. Malware क्या होता है? It is a programming और ए फाइल्स। इट्स बेसिकली प्रोग्राम होता है और फाइल भी होता है that are, that are helped, that are developed for the purpose of doing harm. Okay, तो डूइंग हार्म बेसिकली ये कंप्यूटर सिस्टम को हार्म पहुँचाने के लिए प्रोग्राम और ये फाइल होता है, इसको हम कहते हैं मालवेयर। मालवेयर में बहुत सारे आते हैं, सभी ये मालवेयर है, फायरवॉल, एडवेयर, स्पाईवेयर, ये सब मालवेयर के तहत आता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है व्हाट इज स्पूफिंग। स्पूफिंग तो spoofing is a type of scam where a person attempts to gain unauthorized access to a user system और information by pretending to be the user. Basically वो गेन करता है, हम जो कंप्यूटर सिस्टम लॉक करके रखते हैं या फिर मेरा पासवर्ड वो अनऑथराइज एक्सेस करता है, लेकिन दिखाता है कि मैं वैसे यूजर हूँ, मतलब वो हमारे पासवर्ड चोरी छुपे यूज करता है, ठीक है। तो उसको कंप्यूटर को लगता है जो हमारे पासवर्ड वो हम ही मार रहे हैं, हम ही एंटर कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इसी तरह स्पूफिंग होता है, ये बेसिकली एक स्कैम होता है। Next, what is cipher text. Cipher text, जब ओरिजिनल टेक्स्ट कन्वर्ट हो जाता है एक कोडेड इक्विवेलेंट टेक्स्ट जो कि कोई भी पढ़ ना सके, इसको हम कहते हैं साइफर टेक्स्ट। तो आंसर होगा when a original text turned into a coded equivalent or encrypted text, that is called as cipher text. Okay, next question आता है व्हाट इज क्रिप्टोग्राफी। तो क्रिप्टोग्राफी क्या है? Cryptography it is digital technique in which the plain text turned into its coded equivalent text, that is cipher text, as the center at the center end. Send, sender जब सेंड कर रहा है उसी समय आप जो प्लेन टेक्स्ट लिख रहे हैं वो क्या होगा, कोडेड इक्विवेलेंट टेक्स्ट को कन्वर्ट हो जाएगा। और एट द रिसीवर एंड, जब हम कोई किसी को मैसेज कर रहे हैं, रिसीवर एंड में जो है वो उसी साइफर टेक्स्ट, इस जगह पर साइफर टेक्स्ट डिक्रिप्टेड होके हम जो मैसेज वहाँ पर भेज रहे हैं उसको वो शो करेगा। जो बीच में होगा वो एनक्रिप्टेड टेक्स्ट व साइफर टेक्स्ट होगा, ठीक है। इसको हम, इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं क्रिप्टोग्राफी। तो cryptography is a digital technique in which the plain text turned into its coded equivalent text at the sender end, and that cipher text is decrypted to plain text at the receiver end. Okay, नेक्स्ट आता है what is adware. Adware और it is commonly known as advertising supported software. Advertising जो एडवर्टाइज करके रेवेन्यू देता है ऑनर को, ठीक है। तो adware is any type of software package that automatically display advertisement in order to generate the revenue for its owner. जो भी ये एडवर्टाइजमेंट सॉफ्टवेयर बा एडवेयर डेवलप करता है उसको वो आप अगर देख रहे होंगे या फिर क्लिक कर रहे होंगे उसके तहत आपको उसी ऑनर का जो ये डेवलप किया है उसको कुछ पैसा मिलेगा। नेक्स्ट आता है व्हाट इज स्पाईवेयर। स्पाईवेयर क्या है? स्पाई, स्पाई मतलब क्या है? जांच करना, ठीक है, चोरी छुपे जांच करना, स्पाई करना। तो spyware is a software that secretly collects the user information while on user using internet. जब भी आप इंटरनेट में कुछ काम कर रहे हो वो क्या करता है, स्पाईवेयर एक, एक ऐसी सॉफ्टवेयर है जिस वो सीक्रेटली आपके डाटा जैसे कि आपका लॉगिन क्रेडेंशियल्स हो या फिर, अ, एटीएम पासवर्ड हो या फिर क्रेडिट कार्ड डिटेल्स हो, इसको सब कलेक्ट करके रखता है और इंटरनेट में उसको यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है what is online fraud. Online fraud क्या है? फ्रॉड तो बहुत सारे हैं, ऑनलाइन फ्रॉड क्या है? देखिए ऑनलाइन फ्रॉड मतलब जो फ्रॉड ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन मतलब यूजिंग कंप्यूटर्स या फिर इंटरनेट के जरिए ऑनलाइन होता है, ठीक है। तो online fraud is a type of cyber crime, it is a, it is under cyber crime which uses computer और mobile system to collect users information, money और property with the help of internet. तो ऑनलाइन फ्रॉड जिसके तहत क्या होता है, कंप्यूटर सिस्टम और मोबाइल सिस्टम के इंटरनेट इंफॉर्मेशन को वो फ्रॉड करते हैं, जिस तरह की आपको मनी या फिर प्रॉपर्टी या फिर कोई भी चीज़ वो कैलकुलेशन फ्रॉड करके ले सके। नेक्स्ट होता है डिफाइन, क्वेश्चन है डिफाइन हैकिंग एंड क्रैकिंग। तो हैकिंग क्या है? Hacking is a process to explore the things and working of any computer system और नेटवर्किंग सिस्टम। एक्सप्लोर करना, उसके अंदर क्या है जानने की जो चाहत है उसको हम हैकिंग कहते हैं, ठीक है। आपके कंप्यूटर सिस्टम लॉक हुआ है उसके अंदर क्या है, वो हैकिंग जो प्रोसेस होता है उसको एक्सप्लोर करना मतलब उसको खोल के सब कुछ देख लेना, उसको कहते हैं हैकिंग। नेक्स्ट होता है क्रैकिंग। क्रैकिंग क्या है? Cracking is the process of gaining access to software without paying the royalties. Royalties ना दे के या फिर जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं उसको पैसा ना दे के उसको यूज करना, वही प्रोसेस को हम लोग क्रैकिंग कहते हैं, बा क्रैकर उस जो ये करता है उसको हम कहते हैं क्रैकर, ठीक है।
नेक्स्ट आता है questions, define encryption and decryptions. What is encryption? Encryption is the process of converting a plain text to its coded equivalent text that cannot be readable by anyone. ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके जगह प्लेन टेक्स्ट, आप जो भी प्लेन टेक्स्ट लिख रहे हैं वो coded equivalent text coded हो जाता है, जो कि कोई भी पढ़ नहीं सकता, कोड हो जाता है, ठीक है। तो इसको जो प्रोसेस होता है इसको हम कहते हैं एनक्रिप्शन। इसका ठीक ऑपोजिट प्रोसेस को हम लोग कहते हैं डिक्रिप्शन, यानी decryption is a method that the coded text converts to its plain text. जो भी कोडेड होता है उसको फिर से प्लेन टेक्स्ट कन्वर्ट करना, उसको हम लोग कहते हैं decryptions. Next question, which section of IT Act 2000 deals with tampering with computer source document? कौन सी ऐसी सेक्शन है आईटी एक्ट के में जो कि tampering with the computer source document में काम करता है? वो होता है सेक्शन 66A। सेक्शन 66A में क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर कोई आपका कंप्यूटर सोर्स, मतलब आपके कंप्यूटर में जो डॉक्यूमेंट्स है उसको कॉपी करके कोई जगह पर भी यूज कर रहा है तो आप सेक्शन 66A के तहत उसके अगेंस्ट केस एफआईआर लॉन्च कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है question, which section of IT Act 2000 deals with hacking with computer system? तो hacking with computer system section 69 के तहत आता है। सेक्शन 69 में लिखा हुआ है हैकिंग विथ कंप्यूटर सिस्टम, इसके तहत आपको आजीवन कारावास भी हो सकता है। नेक्स्ट आता है question, what is cyber space? Cyber space क्या होता है? Basically cyber space refers to the virtual computer world. Virtual मतलब रियल नहीं है, ठीक है, कोई आपस में कनेक्टेड नहीं है, सब कनेक्टेड हैं लेकिन आपस में फिजिकली कनेक्टेड नहीं है, तो ये वर्चुअल कंप्यूटर वर्ल्ड है, ठीक है। जैसे कि it includes computer, email, internet website, cell phone, ATM, etcetera etcetera. This are called cyber space. Next one is last question of this, uh, chapter, what is phishing? Phishing is a fraud in which the attacker tries to obtain sensitive information. तो sensitive information like आपका लॉगिन इंफॉर्मेशन होगा या फिर क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन होगा, आपका यूजर जो भी आपका सेंसिटिव प्राइवेट इंफॉर्मेशन होगा उसको ये ट्राइज करता है ऑब्टेन के लिए by showing as a reputed entity. Reputed entity, reputed entity या फिर कंपनी हो सकता है। ये शो कर रहा है कि आप ऐसा कुछ एग्जांपल्स हैं बहुत सारे, मैंने सेशन में भी दिया हुआ है। जैसे कि आपको कोई मेल आया या फिर मैसेज आया कि Facebook के तहत Facebook कंपनी ने आपको 200 करोड़ का एक लॉटरी दिया है, उसके लिए ये ये करिए, ठीक है। तो ये सारे जो भी प्रलोभन है ये सर फिशिंग के अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये था मेरा Chapter 2 का question, सॉरी Chapter 1 का PART -2 का Question। बहुत जल्दी ही मैं Chapter 2 का Question अपलोड करूंगा। जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को, अ, एंड तक देखिए। सब चीज़, अ, मैंने क्लियरली डिस्कशन किया है। कोई भी डाउट्स हो तो मुझे comment सेक्शन में लिखिए, ठीक है। Thank you children, bye bye.